हज की पैदल यात्रा करने निकला फिर एक युवक देखने के लिए लोगों की उम्री भीड खुदा का घर देखने की ललक हर दिल की होती है हलांके आर्थिक परिस्थितियों के चलते हर किसी की यह हसरत पूरी नहीं हो पाती लेकिन जब इरादे मजबूत हों और खाहिशे परवान चड़ चुकी हों तो दीदार एकावा की राख खुद ही आसान भी हो जाती है कुछ इसी तरज पर अपनी इस तरलक को पूरा करने की ठानी है केरल के शिहाब नामक एक युवक ने सभी कागजी का रवाई पूरे करने के बाद शिहाब अपने घर से सौधी की और रवाना हो चुका है भारत के आखरी छोर केरल के मलपूरम जिले के कोटक कल के साथ अठाव नाड एक इलाका है यहीं के रहने वाले शिहाब पिछले दिनों पैदल हज सफर पर निकल चुके है वो अकेले ही पैदल चलकर च्छी आसी सौ किलोमीटर से ज्यादा का सफर तै कर आठ महीने बाद मक्का शहर पहुँचेंगे शिहाब अपने घर से निकल चुके हैं और रास्ते में उनका विभिन अस्थानों पर स्वागत भी हो रहा है शिहाब पाकिस्तान, इरान, इराक और कुवैत के रास्ते होते हुए सौधी अरब पहुँचेंगे बताते चलें कि शिहाब पिछले एक साल से इस रूहानी सफर पर निकलने की तैयारियों में जो टेक हुए थे शिहाब ने जब मक्का जाने के लिए विदेश मंत्राले में अरजी दी तो विभागी अधिकारी भी हैरान रह गए क्योंकि विदेश मंत्राले के पास इससे पूर्व कभी भी ऐसी अरजी किसी ने नहीं लगाई थी हलंकि शिहाब के सभी डॉक्यमेंट्स वेरिफाई करने और अने सभी सम्मंधित कागजी कारवाई पूरी होने पर विदेश मंत्राले ने भी शिहाब के सफर को हरी जंडी दे दी शिहाब सौधी अरब पहुँशने तक प्रती दिन कम से कम 25 किलो मीटर का पैदल सफर तै करेंगे क्योंकि उनके साथ कुछ सामहन भी होगा जिसके चलते वो रोज से ज़्यादा सफर शायद न कर पाएं बकॉल शिहाब अंजान रास्तों का सफर तो हिंदुस्तान छोड़ने के बाद शुरू होगा जो कि काफी हद तक मुश्किल और जोखिम भरा होगा शिहाब के अनुसार वो अपने सफर के दोरान अधिकतर राते मस्जिदों के अंदर ही बिताएंगे उन्होंने अपनी आत्रा शुरू करने से पहले ही कहा था कि वो अपने साथ कोई तंबू नहीं ले जा रहे हैं कुवैत में वेटिंग हो रहा है भाई का वहीं रिजवान काजी नाम के यूजर ने लिखा लेकिन इतना धिंडोरा क्यों पीटा जा रहा है काश पैदल जाता और किसी को खबर भी ना होती वहीं लियाकत नाम के यूजर ने लिखा अल्ला इनका हर कदम पर साथ दे और खैरियत से मक्ता पहुचाए आपकी कराए है इस खबर को देखने के बाद हमें कमेंड बोक्स में अपनी राइस जरूर दें साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन जरूर दबाएं जिससे आर खबर की अपडेट आप तक महुचे